मारास्ट की पॉलिटिक्स में भी इस वक्त जबरदस्थिल्चल बची हुई और इस वक्त मूंबाई में मातोश्री के बाहर जबरदस्थि नारेबाजी हो रही है बड़ी तादाद में उद्धव ठाकरे के समर्थक उन्के घर के बाहर जुटे हैं थोड़ी देर में उद्दो ठाकरे नेताओं के साथ एक बैठक भी करने वाले हैं जिसमें चुनाव आयोग के फैसले के बाद आगे की रणीती तेकी जाएगी। क्या होगी इसको लेकर आज फैसला होना है। तो आप अपने सूरों को एक करोड़ फ्रीडम एप के जो गराहक हैं उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं। दरसल पूरी शिफ सेना दो धड़े में बती हुई नजर आ रही थी जहां एक तरफ शिंदे गुटा तो दूसरी तरफ उद्धाव ठाकरे का गुटा और एलेक्शन कमिशन ने ये साप कर दिया है। जो धनुष बाड यनि शिफ सेना का प्रतीक है वो अब शिंदे गुट को दे दिया गया है जिससे उद्धाव ठाकरे में नाराजगी और इलेक्शन कमिशन के खलाफ अब सुप्रेम कोट का दर्वाजा खटखटाने की तयारी में उद्धाव गुटा और इसी को ले कर इस जाएगा जिफ सेना के बीज चले गया है जिसमें शिंदे गुट के विधायकों को जो अयोग्य ठैराए गये थे उसको लेकर सुनवाई चल रही है जिस पर सुनवाई अब दुबारा भी होनी है लेकिन अब ये एक और नया मामला सामने आया है जिसमें धनुष बान का जो चिन शिफ सेना पिछले कई सालों से जिस पर चुनाव लड़ती आई है अब वो चिन शिंदे गुर्ट को मिल गया है उधव थाकरे गुरुप चुनाव आयोग के सामने अपनी अपील को लेकर गया था लेकिन इसपर जीत शिंदे गुरुप को बिली है और उधव थाकरे ग्रुप का ये कहना है कि वो इस मामले में सुप्रीम कोर्ट का भी रुख करेंगे और लीगल तरीके से इस मामले को लड़ेंगे लेकिन कल जिस तरीके से चुनावायों का फैसला आया कि धनुषबान का चिन जो शिवसेना का चुनावी चिन था उसका इस्तिवार शिंदे ग बात को लेकर लगातार ये घमासान मचा हुआ है जो लगातार उधव ग्रुप के समर्थक हैं वो इस बात को लेकर नाराज है और इसलिए मातोश्री के बाहर इस तरीके से नारेबाजी पी चल रही है वहाँ पर पुलिस पी स्थिती को समालने की कोशिश कर रही है लेकिन अब उधव ग्रुप के लिए बड़ी चुनावती हो गई है क्योंकि माहराश्री में भी चुनाव आने वाले हैं ऐसे में अब उन चुनावों को लेकर उधव ग्रुप क्या स्ट्राटीजी बनाता है कब सुप्रीम कोर्ट का रुप करते हैं और सुप्रीम कोर्ट से क्या अपील की जाती है ये भी अब देखना होगा सचिन हमारे साथ मातोशी से सीधे लाइफ जुड़ चुके है सचिन इस वक्त वहाँ पर क्या स्थिती है उधर ग्रूप की अगली स्ट्राटेजी क्या है कब तक सुप्रीम कोड का वरुप करेंगे और जो बैठक होने वाली है व दागी तमांग जो नेता है यहाँ पर पहुच रहे है और सबसे बड़ी बात कि सुपर से यहाँ पर हजारों की तादाद में शिवसेनिक जो है वह यहाँ पर जूट रहे है लगाता और नारे बाजी की जा रही है मुख्यमंतर इतनाशिंदे इनके खिलाब भी नारे यहा उद्धव ठाकरे और मातुश्री के साथ गटे रहेंगे उद्धव ठाकरे जो है एक बज़े से अब बैटक शुरू करेंगे और आगे जो तक्निकी पहली है निरने में क्या क्या होगा आगे क्या क्या हो सकता है उन तमाम चुछों को लेकर यहाँ पर मंतन किया जाएगा उसके बाद क्या वक्ता कुछ दिशा निर्देश दिया जाएगा क्या आगे भूमी का किस तरह से रखनी है आगे क्या करना है तमाम शुष्री के आप पर जुटे हुए उनसे हम बात करेंगे आप बताई कि जो कलका जो फैसला आया आप लोग यहाप समर्दन जुटाने आ पॉर्श नहीं लेखे गाया ना अम्चा करना है इसे हुए आप क्या कि उसको हिमाथ अपना बाप का नाम निकाल। लगा के बंबई में। अरे तुम अधर बढ़ करें हमारे साफ सामने करो ना। इतना गरव हो गया है। इधर भी मिलो हम दशी उसेने वाले चोड़ने वाले लही है। उसको हम लोगो बातों से चिंदों नहीं सकता है। सचिन यहां पर जो उद्धाव टाक्रे के समर्था के उनका क्या रुख है वो तो दिख रहा है लेकिन इन सब के बीच यह जानना भी जरूरी हो जाता है कि इस पर NCP का क्या स्टेंड है फ्रीडम एप से सीख कर आपने सूर का पालन शुरू किया है क्या तो आप अपने सूरों को एक करोड़ फ्रीडम एप के जो गराहक हैं उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं इस प्रमुक तोर पर कहना है कि जो संस्ता है उचनी आय्ग हो या फिर दूसरी जो संस्ता है वो कहिना कहीं दबाओं में है उन पर प्रशर है और इस तरह के निरने वी स्रीर के फैसला आय थे इसकी उम्मीत पहदे से उन लोगों को थी लेकिन उनका कहना है कि उद्धो ठाकरे जो है उनके साथ शिवसेनिक है जो कैडर है उनके साथ अभी भी है बली नाम उनको मिल गया है बने उनको चुनाव चुनने मिल गया है लेकिन शिवसेनिक जो है उद्धो ठाकरे मातुश्री के साथ में है ऐसे में उद्धो ठाकरे साथ तमाम जो नेता है उनकी बैठक मातोश्री पर यहाँ पर शुरू हो गई है।